Hello dear students, I am Shahjad Khan from Tagore School, Parbatsar and I heartily welcome you on online classes of 8 class. नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, मैं कक्षा आठ की ऑनलाइन क्लासेज में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। अपने पिछले वीडियो में हमने परिमेय संख्याएं हैं उनमें संवत गुणधर्म के बारे में पढ़ा था कि परिमेय संख्याएं हैं, और उससे पिछले वीडियो में हमने पूर्णांक, पूर्ण संख्या और प्राकृत संख्याओं में भी जो संवत गुणधर्म होता है उसके बारे में पढ़ा था। तो पिछले वीडियो में जो पढ़ा था हमने वो एक बार वापस रिवीजन कर लेते हैं उसका। तो अपने पेज नंबर फोर्थ है बुक्स में, उस पर पेज नंबर थर्ड और फोर्थ पर है परिमेय संख्या में जो संवत गुणधर्म है उसके बारे में जो चारों संक्रियाएं अपनी योग, व्यवकलन, गुणन और भाग, उस चारों संक्रियाओं में ये दिया गया है कि किसमें जो है ये योग के अंतर्गत संवत होती है या नहीं, परिमेय संख्याएं व्यवकलन के अंतर्गत संवत होती है नहीं। तो हमने देखिए परिमेय संख्या जो है उसमें संवत गुणधर्म के बारे में पढ़ा था। आपको फोर्थ नंबर है ये जो चौथी संख्या थी परिमेय संख्या अपने, तो इसमें हमने टेबल्स है वो एच डब्ल्यू में भी वर्क के रूप में दिया था। तो फर्स्ट जो संक्रिया थी योग, तो हमने ये पढ़ा था कि जब एक परिमेय संख्या में दूसरी परिमेय संख्या जोड़ी जाती है, ऐड की जाती है, तो हमेशा जो है एक परिमेय संख्या ही प्राप्त होती है। तो एक परिमेय संख्या प्राप्त होती है हमेशा, तो इसलिए हम कह सकते हैं कि परिमेय संख्या योग के अंतर्गत संवत है। इसी तरह हमने जो दूसरी संक्रिया है व्यवकलन यानी घटाव, तो इसमें भी हमने देखा कि जब एक परिमेय संख्या में से दूसरी परिमेय संख्या घटाई जाती है, व्यवकलन किया जाता है, तो हमेशा जो है प्राप्त होने वाली संख्या है वो परिमेय संख्या होती है। वो एक परिमेय संख्या होगी, चाहे आप कितने भी उदाहरण ले लें तो एक परिमेय संख्या प्राप्त होगी हमें। तो हम कह सकते हैं कि परिमेय संख्या व्यवकलन के अंतर्गत समर्थ है। नेक्स्ट हमने जो संक्रिया थी अपनी गुणन की वो पढ़ा था, तो उसमें भी हमने देखा कि जब एक परिमेय संख्या को दूसरी परिमेय संख्या से गुणा किया जाता है तो हमेशा परिमेय संख्या ही प्राप्त होती है। एक परिमेय संख्या है जो प्राप्त होने वाली, तो हम ये कह सकते हैं परिमेय संख्या गुणन के अंतर्गत समर्थ है। नेक्स्ट हमने जो भाग है तो उसमें देखा था कि जब एक परिमेय संख्या में से दूसरी एक परिमेय संख्या में दूसरी परिमेय संख्या का भाग दिया जाता है तो एक परिमेय संख्या प्राप्त होती है, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता। जैसे सेकंड एग्जाम्पल में देखा हमने कि फर्स्ट में तो एक परिमेय संख्या प्राप्त होगी, लेकिन सेकंड में देखा कि जब एक परिमेय संख्या में हमने दूसरी परिमेय संख्या का भाग दिया तो जो प्राप्त होने वाली संख्या है ट्वेंटी सेवन अपॉन जीरो, वो एक अपरिभाषित या अपरिमेय संख्या कह सकते हैं। तो एक परिमेय संख्या नहीं है, तो हम कह सकते हैं जो भाग है परिमेय संख्या है भाग के अंतर्गत समर्थ नहीं है। तो इस प्रकार हमने ये अपने पिछले वीडियो में पढ़ा था। आज जो अपना नेक्स्ट पॉइंट है। उसके बाद हमने ये भी जो सारणी है, चारों संख्या जो है संख्याओं के बारे में पढ़कर हमने जो सारणी को फील किया था कि अंतर्गत समर्थ है या नहीं, यानी बंद है या नहीं, तो परिमेय संख्या के लिए जो योग है समर्थ है, व्यवकलन समर्थ है, गुणन समर्थ है, लेकिन भाग नहीं है। इसी प्रकार पूर्णांक में जो है योग के अंतर्गत समर्थ है पूर्णांक, व्यवकलन के अंतर्गत है, गुणन के अंतर्गत है। तो ये हमने जो फील की थी एच डब्ल्यू में अपने ये वर्क में दिया गया था। आज है जो अपना नेक्स्ट जो गुणधर्म है वो हम पढ़ेंगे, और नेक्स्ट गुणधर्म है वो अपना है क्रम विनिमेयता। तो क्रम विनिमेयता का जो गुणधर्म है वो दो संख्या पे लागू होता है, यानी कि क्रम विनिमयता मतलब है नाम से पता चलता क्रम विनिमयता, विनिमय मतलब होता आदान प्रदान, यानी क्रम का आदान प्रदान ही क्रम विनिमयता कहलाता है। तो क्रम विनिमयता मतलब यानी कि संख्याओं का क्रम बदल दे, यानी पहली की पहली संख्या में दूसरी संख्या जोड़ना या दूसरी संख्या में पहली संख्या जोड़ना, क्रम बदल दे तो उसके मान में क्या अंतर आता है। तो हम इसके लिए हम जो है सबसे पहले अपनी नोटबुक्स में सबसे पहले लिखेंगे जो अपना नेक्स्ट गुणधर्म है, सेकंड है, ये सेकंड गुणधर्म पढ़ रहे हैं हम, क्रम विनिमयता। क्रम विनिमयता तो एच डब्ल्यू में करना है, साथ के साथ समझते जाना है और इनको अपनी एच डब्ल्यू डायरी में भी करना होगा। तो क्रम विनिमयता जो गुणधर्म है उसके बारे में, और पहला हम ये पढ़ रहे हैं जो संख्या अपने पूर्ण संख्याओं के लिए, और पूर्ण संख्याओं में भी चारों संक्रियाओं में हम इसको चेक करेंगे और देखेंगे जैसे इसमें दिया हुआ है चारों संख्या में। तो देखिए आप फर्स्ट है पूर्ण संख्या, तो एक टेबल्स बनाना है आपको, और टेबल्स बनाने के बाद हम इसमें देखिए लिखा संक्रिया, संख्याएं, टिप्पणी, और फिर हम योग, व्यवकलन, गुणा और भाग इसमें सब में चेक करेंगे क्या जो परिमेय पूर्ण संख्या है वो क्रम विनिमय होती है या नहीं। तो हम चेक करते हैं। तो फर्स्ट है जो अपना इसमें फर्स्ट दे रखा है, यहाँ पर क्रम संख्या लिख ले हम, क्रम संख्या, और यहाँ पर हम लिखते हैं संक्रिया फर्स्ट जो कॉलम है, सॉरी संक्रिया, दूसरा है अपने संख्याएं, और लास्ट जो कॉलम है अपना वो है टिप्पणी। तो टिप्पणी में हमें लिखना है। तो पूर्ण संख्या के लिए हम क्रम विनिमयता गुणधर्म के बारे में पढ़ रहे हैं। तो पहला जो अपना संक्रिया है, फर्स्ट जो संक्रिया है वो है योग। अब क्या चेक करना है इसमें कि क्रम विनिमयता हमें चेक करनी है, यानी क्रम बदलने पे यदि कोई पूर्ण संख्या है, यदि कोई दो पूर्ण संख्या है, उनका क्रम चेंज करने पे उनके योगफल में कोई परिवर्तन आता है क्या? यदि आता है तो हम कह सकते हैं कि पूर्ण संख्या क्रम विनिमय नहीं होते, लेकिन यदि उनमें परिवर्तन नहीं आता, पूर्ण संख्या ही प्राप्त होती है तो क्रम विनिमय होती है हमेशा के लिए। तो हम देखते हैं पूर्ण संख्या। तो पूर्ण संख्या के बारे में हमें पता होना चाहिए, पिछले वीडियो में बताया है। ऐसी संख्या जो ज़ीरो से शुरू होती है, अनंत तक चलती है, यानी जो भी गिनती में प्रयोग में आने वाली सारी संख्या जो पॉजिटिव नंबर्स होते हैं सारे वो पूर्ण संख्या कहलाती है। जैसे zero, one, two, three, four, five, six, seven, आगे की सारी संख्या पूर्ण संख्या। तो कोई भी दो पूर्ण संख्या हम लेके ये चेक कर सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल फर्स्ट में दो पूर्ण संख्या देखता हूँ, तो एक ली मैंने ज़ीरो, दूसरी संख्या ली मैंने थ्री। तो हम देखते हैं पहली संख्या वो भी एक पूर्ण संख्या है, दूसरी भी एक पूर्ण संख्या है। सबसे छोटी पूर्ण संख्या ज़ीरो होती है। तो यदि हम दोनों पूर्ण संख्या को ऐड करते हैं इस प्रकार, यानी पहली संख्या ज़ीरो दूसरी थ्री, तो हम देखते हैं इनको ऐड करने पर प्लस थ्री आता है। या हम अगर इनका क्रम चेंज कर दें, क्रम विनिमय कर दें, आदान प्रदान, या हम थ्री को पहले थ्री में ज़ीरो ऐड करें, पहले हमने किया था ज़ीरो में थ्री ऐड, अब कर रहे हैं थ्री में ज़ीरो, तो भी हम देखते हैं जो मान है वो थ्री आएगा, यानी कि क्रम बदलने से इनके मान में कोई परिवर्तन नहीं आएगा। तो और भी एग्जाम्पल लेके हम देख सकते हैं। तो देखा हमने कि दो पूर्ण संख्या ए और बी के लिए ये जो है हम कह सकते हैं कि A plus B equal to B plus A, यही क्रम विनिमय गुणधर्म है। तो ये हम कह सकते हैं कि इनके जो बराबर होता है, यानी पहली संख्या में दूसरी संख्या जोड़ें, पहली पूर्ण संख्या में दूसरी पूर्ण संख्या जोड़ें या दूसरी में पहली पूर्ण संख्या जोड़ें, तो इनका मान हमेशा समान रहेगा। और यदि हमेशा मान समान होता है तो हम कह सकते हैं योग है, जो पूर्ण संख्या में योग है वो क्रम विनिमय विनिमय है, क्रम विनिमय है, योग है वो क्रम विनिमय है। नेक्स्ट है अपना, नेक्स्ट जो गुणधर्म है वो है व्यवकलन। व्यवकलन या घटाना, घटाना भी बोल सकते हैं हम, व्यवकलन भी कह सकते हैं। तो इसी प्रकार हमें व्यवकलन में भी पता करना है, तो एक एक एग्जाम्पल लेके हम चेक कर सकते हैं। तो व्यवकलन है वो क्रम विनिमय होता है या नहीं। तो हम देखते हैं, जैसे एक पूर्ण संख्या मैंने ली सेवन, इसमें से हमने दूसरी पूर्ण संख्या घटाई फाइव, तो हमने देखा हमारे पास जो नंबर्स प्राप्त हो रहे हैं सेवन में से टू लेस किए तो फाइव आए, फाइव आ रहे, या यानी पहली संख्या में से दूसरी घटाई, या हम ये चेक कर सकते हैं दूसरी में से पहली घटा के चेक करते हैं। अब दो में से सात घटाते हैं, पहले हमने सात में से दो घटाई, अब क्रम चेंज कर दिया इनका, यानी पहली संख्या दूसरी की जगह आ गई, दूसरी पहली की जगह आ गई, तो दो में से सात घटाएँगे आएँगे फाइव ही, लेकिन बड़ी संख्या माइनस की, इसलिए माइनस के फाइव। तो इस इधर प्लस के फाइव आ रहे हैं, इधर माइनस के फाइव आ रहे हैं। तो हमने देखा कि संख्याओं का जो क्रम है वो चेंज करने पर जो उसका मान है वो परिवर्तित हो गया, यानी मान बदल गया। तो हम कह सकते हैं कि जब एक पूर्ण संख्या में से दूसरी पूर्ण संख्या घटाएं तो उसका जो है क्रम चेंज करने पर उसका मान परिवर्तित हो जाता है। तो हम ये कह सकते हैं ये जो है व्यवकलन क्रम विनिमय नहीं होता है। तो हम यहाँ लिखेंगे टिप्पणी में कि व्यवकलन, व्यवकलन क्रम विनिमय, क्रम विनिमय नहीं है, क्रम विनिमय नहीं है, व्यवकलन क्रम विनिमय नहीं होता। नेक्स्ट अपना है थर्ड जो है संक्रिया गुणन। तो गुणन में भी हम चेक करेंगे। तो इसके लिए हम कह सकते हैं कि a minus B बराबर नहीं होता b minus ए के, यानी कि जो संख्याएं हैं उनका क्रम बदलने पर जो उनका व्यवकलन है वो बराबर नहीं आता, और बराबर यदि व्यवकलन नहीं आएगा तो वो पूर्ण संख्याएं व्यवकलन के अंतर्गत क्रम विनिमय नहीं होगी। नेक्स्ट है अपना गुणन। तो गुणन में भी हम दो संख्याएं लेकर चेक कर सकते हैं। कोई भी दो संख्या लें आप, पूर्ण संख्या आप चेक करें। तो पहली पूर्ण संख्या मैं ले रहा हूं थ्री और उसको गुणा कर रहे हैं जो अपन दूसरी पूर्ण संख्या फोर से, कोई भी ले सकते हैं। तो थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो हमने देखा जो गुणनफल आया वो ट्वेल्व आया। अब हम इनका क्रम चेंज करते हैं, यानी पहली को दूसरी से किया, अब हम दूसरी को पहली से गुणा करेंगे। तो दूसरी संख्या को पहले से गुणा किया, फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो हम देखेंगे दोनों का जो गुणनफल है वो इक्वल आ रहा है। तो हम कह सकते हैं कि a multiply b equal to b multiply a, यानी कि पहली संख्या को दूसरी से गुणा करें या दूसरी को पहली से, जो गुणनफल है वो हमेशा बराबर आता है। और गुणनफल यदि बराबर आता है क्रम बदलने पर तो वो क्रम विनिमय होगी। तो हम टिप्पणी में लिखेंगे गुणन, गुणन क्रम विनिमय, क्रम विनिमय है, गुणन क्रम विनिमय है। नेक्स्ट है अपना जो भाग, चौथा पॉइंट है भाग का। तो भाग में भी हम चेक करेंगे क्या भाग के अंतर्गत जो पूर्ण संख्या है वो क्रम विनिमय है या नहीं। तो भाग के अंतर्गत देखते हैं, तो देख के देखते हैं तो एक संख्या मैंने ली फिफ्टीन और इसमें भाग देना अपने को जैसे थ्री का, तो पंद्रह में मैंने तीन का भाग दिया। तो जो भाग देने पे संख्या भाग देना आता है सभी को, पंद्रह में तीन का भाग देंगे फाइव टाइम जाएगा। अब इसका क्रम चेंज किया मैंने, पहले पहली में दूसरी संख्या का भाग दिया, अब हम दूसरी में पहली संख्या का भाग देंगे तो अपने पास जो आंसर आएंगे वो इसका आंसर जो आएगा वो इसके बराबर नहीं होगा, यानी वन अपॉन फाइव हम कह सकते हैं, या हम पॉइंट में लेना चाहें तो इसको हम लिख सकते हैं जीरो पॉइंट टू जो है आंसर आएगा इसका। तो ये बराबर नहीं आ रहा है, तो हम कह सकते हैं जो भाग है वो क्रम विनिमय नहीं होता है। तो ए भाजक बी बराबर नहीं होता है, नहीं होता है बी भाजक ए के, यानी कि भाग है जो पूर्ण संख्या में जो भाग है वो क्रम विनिमय नहीं होता। यदि पहली संख्या में दूसरी संख्या का भाग दें तो वो बराबर नहीं होगा, दूसरी संख्या में पहली संख्या का भाग दें उसके बराबर नहीं होगा। तो हम लिख सकते हैं कि भाग है क्रम विनिमय, क्रम विनिमय नहीं है, तो भाग क्रम विनिमय नहीं होता है। तो ये अपना जो आज का टॉपिक था क्रम विनिमयता, और वो भी पूर्ण संख्याओं के लिए। तो पूर्ण संख्याओं में हमने चारों संख्याओं के बारे में आज सीखा है कि योग है वो पूर्ण संख्या योग के अंतर्गत क्रम विनिमय है, पूर्ण संख्या व्यवकलन के अंतर्गत क्रम विनिमय नहीं है, पूर्ण संख्या गुणन के अंतर्गत क्रम विनिमय है, और पूर्ण संख्या भाग के अंतर्गत भाग क्रम विनिमय नहीं होता। इसी प्रकार नेक्स्ट है अपना, तो हमने अभी पूर्ण संख्याओं के लिए पढ़ा है। सेकंड है पूर्णांक के लिए भी हम देखेंगे। सेकंड अपना टॉपिक है पूर्णांक के लिए। तो पूर्णांक के लिए सेकंड नंबर संख्या है पूर्णांक, और पूर्णांक के बारे में आपको पता है पूर्णांक किसे कहते हैं। दो प्रकार के होते हैं, धनात्मक पूर्णांक और ऋणात्मक पूर्णांक। तो आप टेबल्स बना लें आप इसमें, तो टेबल्स बनाते हैं। तो पहला संक्रिया का और अगला कॉलम अपने संख्याओं का, और फिर नेक्स्ट कॉलम। तो टेबल्स बना के टेबल्स में इसको अरेंज करके हम इसको करेंगे। और पूर्णांक होते हैं दो प्रकार के, धनात्मक पूर्णांक और ऋणात्मक पूर्णांक। तो पूर्णांक के लिए जो क्रम विनिमयता का गुणधर्म है उसके बारे में हम आज रीड करेंगे। तो देखिए पूर्णांक के लिए तो फर्स्ट है क्रम संख्या, सेकंड संक्रिया और थर्ड संख्याएं। अगला पॉइंट है अपने टिप्पणी। तो टिप्पणी तो ये देखते हैं पहले हम अपने योग के अंतर्गत, पहली संक्रिया है योग। तो योग के अंतर्गत देखते हैं पूर्णांक क्रम विनिमय होते हैं या नहीं। तो पूर्णांक होते हैं दो प्रकार के, धनात्मक पूर्णांक आपको पता है जीरो से राइट साइड जो भी होते हैं plus one, plus two, plus three, plus four और आगे के सारे वो होते हैं पॉजिटिव इंटीजर्स यानी धनात्मक पूर्णांक। Minus one, minus two, minus three जो लेफ्ट साइड जो होते हैं संख्या रेखा पर जीरो से यानी ऋणात्मक पूर्णांक होते हैं। जीरो है वो ना धनात्मक पूर्णांक है वह ना ऋणात्मक पूर्णांक। तो योग के अंतर्गत देखते हैं हम कोई भी दो पूर्णांक लेके हम देख सकते हैं योग के अंतर्गत के क्रम विनिमय होते हैं या नहीं। तो हम एग्जाम्पल फर्स्ट में दो पूर्णांक लेंगे। पहला पूर्णांक हम ले रहे हैं आप, आप इसमें दोनों पॉजिटिव भी ले सकते हैं, दोनों नेगेटिव भी ले सकते हैं, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव भी ले सकते हैं। तो मैं एक ले रहा हूँ नेगेटिव और फिर इसमें ऐड कर रहा हूँ दूसरा पॉजिटिव इंटीजर्स। तो पहला नेगेटिव, दूसरा पॉजिटिव। अब इनको योग कर रहा हूँ, इनका देखें तो प्लस माइनस माइनस फोर में से टू लेस किए टू, बड़ी संख्या प्लस किए तो प्लस के टू। अब आप देखिए इसमें हम क्रम चेंज कर रहे हैं क्योंकि जो गुणधर्म पढ़ रहे हैं क्रम विनियमितता का पढ़ रहे हैं, तो पहले पॉजिटिव इधर लेंगे तो योग कर रहे हैं, इसमें ऐड करना माइनस के टू, तो माइनस के टू ऐड किया तो देखा फोर प्लस के प्लस माइनस माइनस टू। अब हम इसमें टू आ गए, फोर में से टू लेस किए टू, बड़ी संख्या प्लस किए तो प्लस के टू। तो हम कह सकते हैं ए प्लस बी बराबर बी प्लस ए, यानी कि जब हम कोई भी दो पूर्णांकों को किसी भी क्रम में जोड़ते हैं तो उनका मान बराबर होता है। तो हम कह सकते हैं योग जो पूर्णांक है वो योग के अंतर्गत पूर्णांक है, योग के अंतर्गत जो है क्रम विनिमेय होते हैं। तो योग जो है क्रम विनिमेय, क्रम विनिमेय है। नेक्स्ट है अपना इसमें सेकंड है व्यवकलन, यानी घटाना। तो व्यवकलन के अंतर्गत भी दो पूर्णांक लेके हम चेक करते हैं क्या व्यवकलन क्रम विनिमेय है या नहीं। तो देखते हैं दो पूर्णांक की सहायता से। तो एग्जाम्पल फर्स्ट, एक पूर्णांक मैंने लिया माइनस सेवन और व्यवकलन करना दूसरा मैंने माइनस फाइव लिए। तो देखते हैं तो माइनस सेवन के minus seven minus minus plus five. अब हल करते हैं, माइनस सेवन में से फाइव लेस किए टू, प्लस माइनस माइनस घटाएंगे, बड़ी संख्या माइनस के तो माइनस के टू। पूर्णांक चिन्ह के बारे में आपको बता दिया, समान चिन्ह है तो जोड़ेंगे और असमान चिन्ह है तो घटाएंगे। तो सेवन में से फाइव घटाए टू आए, बड़ी संख्या माइनस की, इसलिए माइनस के टू बड़ी संख्या पे जो चिन्ह होता है वो लगाते हैं। अब इसका क्रम चेंज करें तो पहला पूर्णांक माइनस फाइव था, इसमें से हमें घटाना दूसरा पूर्णांक माइनस के सेवन, तो घटाएंगे माइनस के five minus minus plus seven. अब पांच माइनस के सात प्लस के प्लस माइनस माइनस सात में से पांच के दो, बड़ी संख्या प्लस के तो प्लस के दो, इधर आ रहे माइनस के दो। तो ये देखते हैं हम कि जो क्रम चेंज करने पे जो इसका मान है वो अलग अलग आ रहा है, तो हम कह सकते हैं ये बराबर नहीं है। तो हम लिखेंगे ए माइनस बी बराबर नहीं है बी माइनस ए के, यानी कि जो पूर्णांक होते हैं वह व्यवकलन के अंतर्गत क्रम विनिमेय नहीं होते हैं। तो हम लिख सकते हैं टिप्पणी में अपने कि व्यवकलन, व्यवकलन क्रम विनिमेय, क्रम विनिमेय, क्रम विनिमेय नहीं है, व्यवकलन क्रम विनिमेय नहीं है। थर्ड है अपना गुणन। तो गुणन में देखेंगे हम, गुणन के अंतर्गत देखते हैं कोई भी दो पूर्णांक ले आप और गुणा करें। तो फर्स्ट एग्जाम्पल फर्स्ट है माइनस फाइव को गुणा किया मैंने माइनस थ्री से, तो फाइव थ्री या fifteen, minus minus plus fifteen. गुणा भाग में चिन्ह देखा जाएगा, बड़ी संख्या नहीं देखेंगे। अब चिन्ह क्रम चेंज किया हमने माइनस थ्री को माइनस फाइव से, पहले पहली को दूसरी से किया, अब दूसरी को पहले से गुणा किया, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, माइनस माइनस प्लस, तो इधर भी प्लस के फिफ्टीन, इधर भी प्लस के फिफ्टीन। तो हम देखते हैं A multiply B, B multiply A, यानी कि पूर्णांकों को किसी भी क्रम में गुणा करें तो गुणनफल हमेशा बराबर आता है। तो हम कह सकते हैं जो गुणन है वो क्रम विनिमेय है, गुणन क्रम विनिमेय, क्रम विनिमेय है। नेक्स्ट है अपना लास्ट टॉपिक, इसमें लास्ट है अपना भाग। तो भाग के अंतर्गत भी हम दो पूर्णांक लेकर चेक करेंगे क्या भाग क्रम विनिमेय है या नहीं। तो हम देखते हैं भाग करके कि ट्वेल्व जो है माइनस के ट्वेल्व है उसको डिवाइड करेंगे हम प्लस थ्री से, ये नेगेटिव इंटीजर्स ये पॉजिटिव इंटीजर्स, तो थ्री फोर जा ट्वेल्व प्लस माइनस माइनस फोर आया। अब हम देखते हैं थ्री को डिवाइड करते हैं ट्वेल्व से, पहले हमने पहले को दूसरे से किया, अब दूसरे को पहले से डिवाइड करेंगे तो आएगा one upon four, one upon four. तो हम देखेंगे जो आंसर आ रहा है वो अलग अलग आ रहा है। तो हम कह सकते हैं ए भाजक बी बराबर नहीं है बी भाजक ए, यानी कि जो भाग है वो क्रम विनिमेय नहीं है। तो आगे बढ़ा लें इसको टेबल्स को अपने, तो लिखेंगे भाग क्रम विनिमेय नहीं है, तो भाग क्रम विनिमेय नहीं है। तो आज के जो हमने दो पॉइंट पढ़े हैं, एक तो पहला तो हमने जो गुणधर्म स्टार्ट किया क्रम विनिमेयता पूर्ण संख्याओं के लिए हमने चारों संक्रियाओं में पता किया है। तो ये वर्क आपको जो है आपकी एच डब्ल्यू में ये टेबल्स बनानी है। सेकंड टेबल्स है अपने पूर्ण संख्या के बाद हमने जो है पूर्णांक के बारे में पढ़ा है, तो पूर्णांक के बारे में भी हमें जो क्रम विनिमेयता गुणधर्म है उसके बारे में पढ़ा है कि पूर्णांक में कौन कौन सी संक्रिया के अंतर्गत जो पूर्णांक है क्रम विनिमेय होते हैं, कौन सी में नहीं होते हैं। अगले वीडियो में हम जो अपनी संख्या प्राकृत संख्या और परिमेय संख्या, तो प्राकृत संख्या और परिमेय संख्या में भी हम जो है क्रम विनिमेयता गुणधर्म के बारे में पढ़ेंगे। तो आज का वर्क है अपने दोनों टेबल्स है उनको हमें अपनी नोटबुक डायरी में करनी है। फर्स्ट है पूर्ण संख्या की और सेकंड है अपने पूर्णांक की। तो ये वर्क आपको एच डब्ल्यू में करना है।